नमस्ते दोस्तों, गुड मॉर्निंग, सभी को राम राम। और सब कैसे हैं? आशा है सभी अच्छे ही होंगे। बारिश का मौसम है और इस समय हमारे गार्डन में ढेर सारे काम हैं तो कुछ ज़रूरी काम हम कर सकते हैं। तो सबसे पहले है कि हम इन पौधों के ख़राब डेड पत्तों को निकाल दें और ज़्यादा बड़े पत्ते भी निकाल दें, थोड़े कम कर दें, जिससे कि इसका पोषण हमारे सब्जियों में जाए। vegetables जो लगे हुए हैं, जो फ्रूटिंग हो रही है, उनमें उनका पोषण जाए, क्योंकि ये ख़राब और डेड पत्ते, बड़े पत्ते जो पुराने पत्ते हैं, वो हमारे पेड़ों से पोषण खींच लेते हैं। हम इन्हें थोड़ा सा क्लीन कर देंगे, इनका भार कम कर देंगे तो हमारे पौधे फिर से फ्रूटिंग करेंगे, इसमें नई नई डालियाँ निकलेंगी, फ्लावरिंग होगी और फिर फ्रूटिंग होगी। तो दोस्तों, ये काम अभी इस समय आप कर सकते हैं। आप अपने गार्डन को क्लीन हैं, उनकी सफाई कर सकते हैं, पौधों की थोड़ी कटाई छटाई भी कर सकते हैं। बारिश का समय है और सितंबर का महीना है, इस समय मौसम में काफ़ी नमी रहती है तो हम अपनी सीडलिंग भी लगा सकते हैं। इस समय बारिश में हम ठंडियों के लिए सब्जी की सीडलिंग कर सकते हैं, बीज डाल सकते हैं, हर तरह के बीज लगा सकते हैं। अब अच्छी ग्रोथ हो जाएगी, उसमें पकड़ लेंगे। हम अगर सितंबर से पहले अगर अगस्त में डाल देते हैं, बहुत लोग अगस्त में डाल देते हैं, जिसे हम अगेती खेती कहते हैं, लेकिन हमारी सीडलिंग फेल हो जाती है। तो अब सितंबर और अक्टूबर वाली बोई जाने वाली सब्जियों की हम तैयारी कर सकते हैं, सीडलिंग कर सकते हैं और बीज डाल सकते हैं। इस समय अच्छे से निकल आएँगे हमारे पौधे। पत्तों की कटाई छटाई के बाद उसमें खाद ज़रूर दें। दोस्तों, बारिश का मौसम है, इस समय हम इनमें रूट फीडिंग नहीं कर सकते हैं, तो हमें थोड़ा-थोड़ा गोबर की खाद, वर्मी कंपोस्ट हर पौधे के हिसाब से एक एक दो दो मुट्ठी दे देना चाहिए। लेकिन ये ध्यान रहे कि ज़्यादा नहीं, कंपोस्ट देने से गर्मी बढ़ जाती है पौधों में और हमारी छोटी-छोटी जो फ्रूटिंग होती है, छोटे-छोटे जो फल लगे होते हैं वो गिर जाते हैं। तो दोस्तों, आप देख रहे होंगे कि मैं ऐसे बड़े-बड़े ही रख रही हूँ। मैं बड़े-बड़े इसलिए रख रही हूँ कि बारिश का मौसम है, अगर मैं इन्हें तोड़ करके ज़्यादा बिखरा करके डाल दूँगी तो वो पानी के साथ एक ही बार में बह जाएँगे। ऐसे क्या होगा, थोड़ा-थोड़ा जड़ में जाएगा, मेरे फल और फ्रूट को नुकसान भी नहीं करेगा और उन्हें पोषण भी मिलता रहेगा। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं कि मैं जगह-जगह से ख़राब पत्ते के छांट रही हूँ, जहाँ-जहाँ मुझे दिख रहा है।
वैसे ये थोड़ा सा इतना ज़्यादा जाल बिछा हुआ है कि पहुँच भी नहीं पाती हूँ। तो इधर मेरे टमाटर लगे हुए हैं, मैं इनमें भी थोड़ा थोड़ा खाद दे दूँगी। और इन पौधों में लंबे समय तक फ्रूटिंग और फ्लावरिंग होती रहेगी। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं कि मेरे गार्डन में इस बार बहुत अच्छी सब्ज़ी लगी हुई है। देखिए, ये खीरा है, खरबूजा। और दोस्तों, पता है खरबूजा मेरे गार्डन में लगभग तीन चार महीने से लगातार फ्लावरिंग और फ्रूटिंग हो रही है। तो देखिए, खीरा है, खीरे में भी छोटे छोटे लगे हुए हैं और अच्छी फ्रूटिंग हो रही है। मैं इन सब की बहुत ज़्यादा केयर नहीं करती हूँ। हाँ, मैंने अपने खुद के एक्सपीरियंस से देखा है कि कौन से पौधे को कितनी केयर करनी है, कितनी खाद देनी है, कितना पानी देना है। तो दोस्तों देखिए, मैंने जो कटिंग की थी अब उसकी सफाई भी कर दे रही हूँ, क्योंकि बारिश का मौसम है, ये जा कर के पानी जहाँ से निकलता है नाली में इकट्ठा हो जाएगा। छत पे गार्डनिंग करते हैं तो छत की सफाई ज़रूर रखिए, नहीं तो उससे ज़्यादा जितनी सब्जियाँ नहीं लगाएँगे उससे ज़्यादा तो हमें दिक्कत हो जाएगी कि पानी ओवरफ्लो हो करके हो सकता है सीढ़ियों के रास्ते घर के अंदर आ जाए। दोस्तों, एक दिन मेरे यहाँ ऐसा ही हुआ था, जाम हो गई थी नाली तो सीढ़ी के रास्ते से घर के अंदर पानी घुस गया था। दोस्तों, गार्डनिंग में कुछ बातों का ध्यान ज़रूर रखना पड़ता है कि हमारे, हमें कौन से पौधे लगाने हैं, उस पौधे की मिट्टी कैसी होनी चाहिए और हम बीज किस सीजन के लिए डाल रहे हैं। हमें समय का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। अगर गर्मियों की सब्ज़ी लगा रहे हैं तो हमें जनवरी फरवरी में ही डाल देना चाहिए बीज, और अगर हम बारिश का लगा रहे हैं तो हमें मई जून में ही सीडलिंग कर लेनी चाहिए। अगर हम ठंडी की लगा रहे हैं तो हमें सितंबर अक्टूबर में बीज डाल देने चाहिए। दोस्तों, हमें बहुत ज़्यादा छटपटा करके नहीं करना चाहिए, दो चार दिन आगे पीछे भी हो जाती है। ऐसी कोई बात नहीं है कि समय निकल गया है तो हम नहीं डाल सकते, डाल सकते हैं। हाँ, थोड़ी हमको लेट फल मिलेंगे, लेट फ्रूटिंग करेंगे। दोस्तों, गार्डनिंग में धीरे धीरे खुद का ही एक्सपीरियंस आता रहता है। कभी कभी हम सीडलिंग डालते हैं, कुछ पानी कम ज़्यादा हो जाता है, कभी पानी ज़्यादा तो कभी पानी कम, कभी गर्मी है तो कभी ठंडी है, तो कुछ ना कुछ ऐसे दिक्कत आती ही रहती है। तो हमें परेशान नहीं होना चाहिए। हमारा खुद का एक्सपीरियंस धीरे धीरे हमें परफेक्ट बना देता है। तो दोस्तों देखिए, मैंने अपनी सारी सब्जी को क्लीन कर दिया है, एकदम ग्रीन ग्रीन दिख रहा है, कोई सूखे पत्ते, डेड हुए पत्ते, ख़राब पत्ते नहीं दिख रहे हैं। और देखिए मेरे इसमें खूब सारे फल भी लगे हुए हैं। देखिए पूरी चारों तरफ से दिखा रही हूँ, एकदम हरा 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 ही दिख रहा है, पूरी हरियाली छाई हुई है।
देखिए यहाँ एक मधुमक्खी है, पॉलिनेटर घूम रहा है। मैं उसी को बहुत देर से देख रही हूँ, वहाँ से हिल भी नहीं रहा है। तो दोस्तों देखिए मेरे छत में खूब अच्छी फ्लावरिंग, फ्रूटिंग सब हो रही है। देखिए ये खरबूजा लगा हुआ है और खरबूजा इस बार हमने गर्मी के बाद से बहुत सारे खरबूजे खाए हैं। देखिए गोल वाली मिर्च ऑर्नामेंटल पर्पल कलर की है और ये मैंने अभी जो एक मिनी गार्डन बनाया है। दोस्तों ये देखिए, ये लौकी मैं पन्नी में पैक करके रखी हुई हूँ। क्यारी में पानी डालने के लिए मुझे यहीं से घुस करके जाना पड़ता है और ये हमेशा टच हो जाती थी, तो मैंने इसको ऐसे पैक कर दिया। इससे यहाँ से हवा भी जाएगी, नीचे से भी कट कर दिया है और ये अब इसी में बढ़ती रहेगी। नवंबर अक्टूबर में लगाई जाने वाली सब्जियों की सीडलिंग करना मैंने तो शुरू कर दिया है। अब आप लोग भी अपनी तैयारी कर लीजिए, जिससे कि हमें ठंडियों में भरपूर सब्जी मिले, ऑर्गेनिक सब्जी मिले। तो मैं ये डाल रही हूँ धनिया। दोस्तों कभी-कभी गलती हर किसी से भी होती है, मैं भी एक बार कर चुकी हूँ। मैं भी धनिया एक बार डाल दी थी और बारिश इतनी ज़्यादा हो गई कि धनिया उगी ही नहीं, तो मैं दोबारा से डाल रही हूँ और इसको मैं अभी इस बार नीचे ही रखूँगी, बाहर नहीं रखूँगी, थोड़ी छाए में ही रखूँगी। और जब थोड़े छोटे-छोटे हो जाएंगे तभी मैं बाहर रखूँगी। उस बार मैं पहले ही एकदम बाहर ही रख दी थी और वो बारिश के पानी में एकदम ख़राब हो गई, एक भी नहीं निकली। हमारे प्रयागराज में इस बार बारिश बहुत कम हुई है। तो दोस्तों इधर वैसे दो तीन दिन से थोड़ी-थोड़ी बारिश हो रही है और नमी बनी हुई है। तो मैंने भी धनिया देखिए डाल दिया है। अब इसमें हल्का पानी का छिड़काव कर दूंगी क्योंकि मेरी मिट्टी थोड़ी गीली हुई है। और दोस्तों इसको ढक दूंगी। और अब मैं आई हूँ ऊपर मोमटी में, जो मोमटी मोमटी में भी मेरी कुछ vegetables लगे हुए हैं। तो अब यहाँ से मैं थोड़ी भिंडी तोड़ लेती हूँ क्योंकि भिंडी बहुत जल्दी बड़ी हो जाती है, तो मैं इसे तोड़ लेती हूँ। दोस्तों देखिए मेरे बहुत अच्छे भिंडी के पौधे हैं, इसमें अच्छी फ्रूटिंग कर रही है। और अगर कहें तो इसकी सीडलिंग मैंने जून में ही की थी दोस्तों, जून में ही लगा दिया था, पानी की अच्छी व्यवस्था थी तो पौधे तैयार हो गए थे। और इस समय मैं अच्छे फल ले रही हूँ, पर डे मुझे मिल जाती हैं आधा किलो के आसपास भिंडी। और दोस्तों यहाँ पर बहुत सारी सब्जियाँ लगी हुई हैं।
नेनुआ, करेला सभी लगा हुआ है यहीं पर। तो मैं हर दिन ऑर्गेनिक सब्ज़ी ले लेती हूँ, तोड़ लेती हूँ। दोस्तों ये देखिए नेनुआ लगा हुआ है। नेनुआ आज तो नहीं निकला है और इधर लगी है हरी मिर्च। ये मेरी पिछले साल की पुरानी हरी मिर्च है तो इसमें गर्मियों में फ्रूटिंग नहीं हुई थी और अब बहुत ज़बरदस्त फ्रूटिंग हो रही है। तो मैं रोज़ दो चार मिर्च ले जाती हूँ, ज़रूरत भर को, ज़्यादा नहीं लेती हूँ। और ये कुछ पौधे मैं अभी नया लगाया हुआ है, जिसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। ये भी पुराना ही पौधा है, जिसमें से तोड़ रही हूँ और बाकी ये तीन चार अभी इस साल नया लगाया है। दोस्तों, ये जानकारी कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। फिर मिलती हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी गार्डनिंग।